Press the bell icon on the YouTube app and never miss.
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है JAI HIND Reactions पे। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट, एक इंटरेस्टिंग और एक बहुत ही दमदार वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे पाकिस्तान के मशहूर यूट्यूबर Anam sheikh को, जिनको इंटरव्यू देंगी भारत की बेटी और सुप्रीम कोर्ट की दबंग वकील हम सबकी चहेती Nazia Ilahi Khan जी। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा, तो इसे अंत तक देखें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट जबरदस्त और दमदार वीडियोस लाते रहें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय भारत।
बंगाल में अभी बैठी हुई हूँ और वेस्ट बंगाल में पिछले 48 घंटे में 7 रेप और हुए। एक 8 साल की बच्ची का रेप कूच बिहार में मोहम्मद खैबर ने किया। किसने किया? मोहम्मद खैबर ने किया है। और वो मोहम्मद खैबर जो है, मोहम्मद खैबर जो है वो 52 साल का है। उसने 8 साल की बच्ची, हिंदू बच्ची का रेप किया और इतना ब्रूटली रेप किया। अब क्योंकि यहाँ पर मुस्लिम अपीजमेंट की राजनीति चलती है वेस्ट बंगाल में, तो उसका एफआईआर भी नहीं हो रहा था। फिर सारे हिंदू रोड पर आए, फिर मीडिया में आया, तब जाकर के उसका एफआईआर हुआ। अभी देखिए पश्चिम बंगाल की मैं बात बताती हूँ कि मिदनापुर मेडिकल कॉलेज में अ, मुस्तफिजुर रहमान बोल करके एक लड़का है, मुस्तफिजुर रहमान, वो क्या किया, वो क्या करता था कि मिदनापुर मेडिकल कॉलेज में जाता था और वो तृणमूल कांग्रेस पार्टी का स्टूडेंट विंग्स का बहुत बड़ा नेता है, छात्र का, स्टूडेंट विंग्स का। वो जाता था और वहां की मेडिकल जितनी भी लड़कियां स्टूडेंट थी उसको फोर्सिबली डरा के धमका करके उससे आइटम नंबर पर नाच करवा, डांस करवाता था, आइटम सॉन्ग पर। और खुद वो नशे में धुत रहता था, चरस गांजा पीता था और सारे प्रूफ बच्चियां रख रही हैं सामने में। तो मैं मैं जानना चाहती हूं कि ये कौन सा इस्लाम है जो रेप करने की अनुमति दे रहा है, जो चरस पीने की अनुमति दे रहा है, जो गांजा पीने की अनुमति दे रहा है, जो शराब पीने की अनुमति दे रहा है, जो 5 साल की बच्चियों का रेप करने की अनुमति दे रहा है, जो मस्जिद अल्लाह के घर में रेप करने की अनुमति दे रहा है, जो मदरसे के अंदर रेप करने की अनुमति दे रहा है। ये कौन सा इस्लाम है? ये कैसा इस्लाम है? ये कौन सा इस्लाम और कौन सी आयत लिखी हुई है अल कुरान में जिसमें मुसलमान पुरुषों को यह अनुमति है कि आप नशा करके आप बच्चियों से आइटम नंबर पर नाच करवाइए? ये कौन सा इस्लाम है? ये हमारा इस्लाम नहीं है, ये मुगलों का तौर तरीका है। ये मुगल बादशाह किया करते थे, ये हमारे इस्लाम में बिल्कुल नहीं है। हमारे इस्लाम में बहुत परहेजगारी है, हमारे इस्लाम में महिलाओं की बहुत इज्जत है। हमारा इस्लाम और हमारे प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो अपनी बेटियों के लिए अपने सर की पगड़ी बिछा दिया करते थे।
वो तो नजरें झुका करके महिलाओं से बात करते थे। तो ये मुसलमान क्या इस्लाम मान रहे हैं? नहीं, ये मुसलमान इस्लाम नहीं मान रहे हैं, ये मुसलमान मुगलों को फॉलो कर रहे हैं, क्योंकि मुगल जो होते थे वो बहुत अश्लील हुआ करते थे। वो नाच गाना, शराब, घुंघरू, यही सब सब चीजों में वो वो लगे रहते थे। और यही रीजन था कि मुगल खत्म हो गया, क्योंकि वो अय्याश बहुत हुआ करते थे।
मैम पाकिस्तान में तो चलें ठीक है, ये समझ आता है कि रूल्स जो हैं वो इतने स्ट्रिक्ट नहीं हैं या फिर कानून इतना सख्त नहीं है। इवन कि यहाँ पर जो है आ, मतलब आपके सामने कोई अगर इस तरह की एक्टिविटी हो भी जाती है, रेप हो भी जाता है तो एक अरेस्ट और उसके बाद एक सजा और उसके बाद रिहाई मिल जाती है, कोई खास गुनाह कानून नहीं है। लेकिन अगर हम इंडिया की बात करें तो इंडिया में कानून उस तरह से सख्त नजर आता है, डेमोक्रेसी भी है और उसकी और वहां पर और काफी चीजें जो हैं वो स्ट्रिक्ट नजर आती हैं और काफी बेहतर स्टेबिलिटी भी है। लेकिन फिर भी अगर हम देखें तो ये चीजें जो हैं ये बहुत ज्यादा बढ़ती जा रही हैं, इंडिया के अंदर बहुत ज्यादा नजर आ रही हैं, इवन के पूरी दुनिया में भी नजर आ रही है। लेकिन क्या वजूहात है इस पर रोकथाम नहीं किया जा रहा और इसको खत्म नहीं किया जा रहा?
नहीं नहीं, देखिए, भारत के भारत में जो कानून चल रहा था वो वो ब्रिटिश के जमाने का चल रहा था। अब क्योंकि भारत का कानून अपना आया है, भारतीय न्याय संहिता आया है <clears throat> और भी अलग अलग कानून आए हैं जो बहुत स्ट्रिक्ट हैं <clears throat> और जिसमें फांसी के प्रावधान है कि जो रेप करेगा और जो लव जिहाद करेगा ऐसे लोगों को फांसी दी जाएगी। देखिए, मुसलमान पुरुषों की बेहूदगी और बदतमीजी की वजह से आप देखिए कि आपके आजाद कश्मीर की मुसलमान बेटियां हिंदुओं से शादी कर रही हैं और हमारे जम्मू कश्मीर की भी मुसलमान बेटियां धड़ल्ले से हिंदुओं से शादी कर रही है, धड़ल्ले से। अब उसका मैं आपको एक बहुत बड़ी वजह मैं बताती हूँ आपको। अभी हालिया में राहुल गांधी जी, गांधी परिवार के आखिरी चश्मो चिराग, हालिया में अभी वो कश्मीर गए हुए थे और कश्मीर में क्योंकि इलेक्शन भी अभी चलने चल रहा है, उसकी कंपेनिंग वगैरह भी चल रही है, तो वो उसी दौरे पर वो गए थे और वो काफी यंग लड़कियों के साथ बैठ करके वो ब्रेकफास्ट कर रहे थे, जिस जहां पर वो रुके थे उसी गार्डन में। और उसमें मुसलमान लड़की हिजाब वाली भी थी, कुर्ता और जब्बर पहनी हुए वाली भी थी और अलग-अलग समुदाय की लड़कियां भी थी, अलग-अलग धर्म और मजहब की भी लड़कियां थी। तो इतने में राहुल गांधी जी ने उन तमाम <clears throat> जवान लड़कियों से, यंग लड़कियों से पूछा कि आप शादी कब कर रहे हैं?
तो राहुल गांधी जी मुस्कुराए और कुछ खाते पीते उन्होंने कहा कि करेंगे, लेकिन कब करेंगे ये अभी नहीं बोलेंगे, लेकिन आप लोग शादी कब कर रहे हैं? तो जिसमें एक लड़की ने कहा कि अभी अभी 21 साल उम्र है, अभी क्या करेंगे, अभी तो पढ़ लेते हैं, और डिवोर्स के मामले इतने बढ़ चुके हैं कि डर लगता है करने में। उसमें एक हिजाब पहनी हुई एक लड़की है, उस इंटरव्यू को सबको देखना चाहिए, जो उस उस मुद्दे को बहुत बगौर नहीं सुने सुना लोगों ने और बगौर नहीं समझने की कोशिश की। उस राहुल गांधी जी की उस मीटिंग में एक हिजाब वाली लड़की थी जो प्रॉपर प्रॉपर हिजाब पहनी हुई थी, उसने जवाब दिया कि जितना ज्यादा तलाक हो रहा है उसमें उसको देख करके बहुत डर लगता है। और उसने एक रेफरेंस भी दिया उस हिजाब वाली लड़की ने, कश्मीरी लड़की ने, हमारे जम्मू एंड कश्मीर की लड़की ने, कि वो कुछ दिन पहले कोर्ट गई थी और कोर्ट में किसी काम से गई थी और वहां पर उसने जो डिवोर्स के मैटर्स देखे और वो अपनी सोसाइटी में जो तलाक के मैटर्स देख रही है उससे वो डर रही है शादी कर। अब आपको समझ में आया कि आखिर आजाद कश्मीर में, पाकिस्तान के आजाद कश्मीर में रहने वाली लड़की अपनी जान हथेली में लेकर के हिंदू से शादी कर रही है। जम्मू एंड कश्मीर जो पहले आतंक आतंकियों का जन्नत हुआ करता था, लश्कर तैयबा के लिए जन्नत हुआ करता था, और ये जो फारूक अब्दुल्ला साहब हैं ये वजीर डिस्को कश्मीर में चलाते थे, इनके आंख के सामने वैली में पांच पांच लाख कश्मीरी पंडित की बेटियों का रेप हुआ करता था, नरसंहार हुआ करता था। आज वही जम्मू कश्मीर की मुसलमान बेटी कह रही है कि हमें डर लगता है कि तलाक क्योंकि हमारे कम्युनिटी में ज्यादा होता है, हिजाब पहन करके कह रही है। अभी आप डेटा निकालिएगा अनम, आप देखिएगा कि जम्मू एंड कश्मीर में ज्यादातर मुसलमान लड़कियां या तो बैंगलोर चली जा रही हैं शादी करके, या तो बॉम्बे चली जा रही हैं शादी कर, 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 करने के लिए, या तो दिल्ली चली आ रही हैं, या तो हरियाणा चली जा रही हैं, और सब हिंदुओं से शादी कर रही हैं। अच्छा, जिस फारूक अब्दुल्ला ने सारे हिंदुओं को अपनी आंखों के सामने खदेड़ा और जब हिंदू मरते थे, उनका नरसंहार होता था, हिंदू की बेटियों का लश्कर तैयबा और यासिन मलिक उनका रेप करता था, तब ये गोल्फ खेलते थे, तब ये गोल्फ खेलते थे। तो ये सिर्फ मुसलमानों के ही मुख्यमंत्री, चीफ मिनिस्टर वहां पर होकर रह गए थे। लेकिन फारूक अब्दुल्ला का खुद का बेटा उमर अब्दुल्ला, उसने भी हिंदू से शादी किया। सोचो, उस उस लड़के ने, उसके फारूक अब्दुल्ला के बेटे ने हिंदू से शादी की। और अब अभी 2023 की मैं बात आपको बता रही हूँ और 22 की, कि 2022 में फारूक अब्दुल्ला के बेटे उमर अब्दुल्ला ने दिल्ली हाई कोर्ट में एक याचिका दायर की कि मेरी बीवी मेरे को डराती है और मेरे साथ वायलेंस करती है, मुझे इसको छोड़ देना है। वही जिहादी एक्टिविटी उमर अब्दुल्ला ने किया।
कोर्ट ने पूछा कि आप जो एलिगेशन अपनी बीवी पर लगा रहे हैं, उस एलिगेशन का कोई सबूत है? आपके पास सबूत नहीं था। कोर्ट ने उमर अब्दुल्ला, फारूक अब्दुल्ला के बेटे उमर अब्दुल्ला को झाड़ा है दिल्ली हाई कोर्ट ने, और झाड़ करके कहा है कि डेढ़ लाख रुपए महीना और सभी बच्चों को साठ साठ हजार रुपए महीना आपको देना पड़ेगा और आपने ये बहुत गलत किया है कि आप अपनी बीवी पर झूठा इल्जाम लगाते हैं। अब मैं इसकी वजह तुमको बताती हूँ कि आखिर क्यों मुसलमान लड़कियां मुस्लिम लड़कों से शादी ना करके अब वो हिंदू लड़कों से शादी कर रही हैं। मैं उसकी वजह बताती हूँ। सबसे पहली वजह कि मुसलमान पुरुषों की नजर बहुत गंदी होती है, वो कभी भी एक बीवी पर टिके नहीं होते हैं। उनके पास से अगर पांच साल की बच्ची भी गुजर जाए तो भी वो उसके गुप्त अंग को देखने की कोशिश में लगे रहते हैं। दूसरी वजह, मुसलमान पुरुष नशा बहुत करते हैं। तीसरी वजह, मुसलमान पुरुष खटना और कमाना नहीं चाहते हैं। चौथी वजह, मुसलमान पुरुष शिक्षित नहीं होना चाहते हैं। पांचवी वजह कि मुसलमान पुरुष अपने इस्लाम को मुकम्मल तौर पर मानने को बिल्कुल भी तैयार नहीं होते हैं। छठी वजह, मुसलमान पुरुष कभी भी अपनी बीवी को इज्जत नहीं देते हैं। सातवीं वजह, मुसलमान पुरुष अपने बच्चों को कभी भी अपना दोस्त नहीं बनाते हैं और कभी भी बच्चों को बहुत लाड और प्यार नहीं देते हैं। आठवीं वजह, मुसलमान पुरुष अपनी बीवी के आंख के सामने तीन और बीवियां लाने के लिए उनके मुंह पर कहते हैं कि हम लेकर आएंगे और एक ही बिस्तर पर सुलाएंगे। नौवीं वजह, मुसलमान पुरुष इतना ज्यादा जहेज लेते हैं, इतना ज्यादा जहेज लेते हैं जो जो हमारे इस्लाम के हिसाब से गलत है कि अब मुसलमान लड़कियां बिल्कुल परेशान हो चुकी हैं कि किसी भी तरीके से वो मुसलमान पुरुषों के साथ खुश नहीं रह सकती हैं, ना ही मानसिक तरीके से, ना ही शारीरिक तरीके से, तो और ना ही इस्लामिक तरीके से। इसलिए अब वो हिंदू लड़कों से शादियां शादी कर करके अपनी जिंदगी को खूबसूरत बना रही हैं।
दोस्तों, आशा करता हूँ कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह Nazia Ilahi Khan जी का दमदार और बेबाक रिएक्शन आपको काफी पसंद आएगा और इस वीडियो में आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा, जहां पे Nazia khan जी ने ना सिर्फ अपने मजहब को बल्कि जो ये मजहब के ठेकेदार बनते हैं इनको भी आड़े हाथों लिया और दाढ़ी टोपी वालों को उनकी औकात दिखा दी। और आपने देखा Nazia khan जी जब एक्सपोज करती हैं तो पूरी तरह से ही, पूरी जमात हो या पूरा वर्ग हो, उसे एक्सपोज करती हैं जो भी गलत कार्य करते हैं। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको काफी पसंद आएगी। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो इसे like और share जरूर कर दे और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और मेरी आप सबसे ये रिक्वेस्ट है कि एक बार जरूर बांग्लादेश में रह रहे हिंदुओं के लिए अपनी आवाज उठाए और उनको अपना सपोर्ट दिखाए। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी जबरदस्त वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।